नमस्ते बच्चों, आज हम कक्षा पाँच के पाठ चार मिलकर करें सफ़ाई का आगे वाला जो हिस्सा है वो हम पढ़ेंगे। तो कल हमने पढ़ा था कि विद्यालय में दो अक्टूबर को गांधी जयंती मनाई जा रही है और उसमें गंगा ने खूब बढ़ चढ़ कर बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। तो आगे हम पढ़ेंगे एक शुरुआत। गंगा बहुत खुश थी। आज उसके भाई भाई भाभी आने वाले हैं। जो शहर में रहते हैं, वह जल्दी घर पहुँची। भाई भाभी उसके लिए बहुत से उपहार लाए। उनके आने से सभी बहुत खुश थे। थोड़ी देर बाद भाभी ने पूछा कि शौचालय कहाँ है। गंगा ने बताया कि घर में तो शौचालय नहीं है। भाभी खुले में शौच जाने की तैयारी नहीं थी। भाभी का कहना था कि घर, हम घर व बाहर गुट गुट निकलते हैं, घूंघट निकालते हैं तो खुले में शौच कैसे जाएँ? यहाँ तो अच्छी बात है, बात नहीं है बहू। बहू की बात सुनकर दादी जी ने कहा, वह बिल्कुल सही कह रही है। आज की है, आज ही कारीगरों को बुलाओ और घर के आहतों में शौचालय बनाओ। आज कल तो शौचालय बनवाने के लिए सरकार सहायता भी देती है। घर के शौचालय बनता देख गाँव के अन्य सभी लोग अपने यहाँ शौचालय बनवाने लगे।
अभी हमने पाठ में पढ़ा था कि शौचालय बनवाना हमारे लिए कितना ज़रूरी है। शौचालय नहीं होगा तो क्या होगा? तो उसी से कुछ प्रश्न हैं, ये हम करेंगे। पहला प्रश्न है, खुले में शौच जाने के क्या क्या बुरे परिणाम हो सकते हैं? और दूसरा प्रश्न है, शौच जाने के बाद साबुन से हाथ धोना क्यों ज़रूरी है? ये दोनों प्रश्न अपने गृह कार्य में करें। धन्यवाद।